Welcome दोस्तों टू न्यू वीडियो। दोस्तों मेरे पास आ गया एक नॉनवेज फूड प्रोडक्ट। दोस्तों आप लोग जो वेजिटेरियन है वो लोग इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। दोस्तों मेरे पास आ गया है टाटा क्यू की तरफ से Cheesy Chicken Pasta. देख सकते हैं इसका पैकेजिंग कुछ इस तरीके का है। सो चलिए बिना टाइम वेस्ट के इसको अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अनबॉक्सिंग के बाद दो पैकेट मिल जाता है। फर्स्ट वन is इसके अंदर पास्ता है। अभी कैसे इसको पकाना है अभी मैं आपको बताऊंगा। एंड सेकेंड वन is इसके अंदर आपको मिल जाता है एक स्पॉट देखने को मिल जाएगा एंड उसके साथ टिश्यू है एंड मेरे ख्याल से ये पास्ता सीजनिंग है। दोस्तों ये जो पास्ता है इसको पकाने का दो तरीका है। The first one is microwave के अंदर डालो, 60 सेकंड तक इसको गर्म करो फिर निकाल लो। And the second one is एक स्टोव ले लो, उसके ऊपर वेसल ले लो एंड वेसल में पानी डाल लो एंड पानी को हीट करो। पानी जब भी बॉयल होना चालू हो जाएगा तभी जो स्टोव है उसको बंद कर लो एंड ये जो पैकेट है वो वेसल के अंदर डाल लो एंड वेसल के अंदर डालने के बाद तीन से पाँच मिनट रखो, आपका पास्ता रेडी हो जाएगा। दो चीज़ बोलना चाहूँगा, ये जो पैकेट है वेसल के अंदर डालने से पहले थोड़ा सा अच्छा सा शेक करें इसको। एंड और एक चीज़, वो गलती आप नहीं करें तो ही अच्छा है। मैंने भी पहले एक बार गलती किया था एंड यूट्यूब के ऊपर ये गलती भरा भरा है। दोस्तों क्या करते हैं, वेसल में जब भी पानी उबलता है ना तो लोग उबलते हुए पानी के अंदर ये पैकेट को डाल देते हैं। यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है, मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आ, यहाँ पे मेंशन्ड है, once it boils take the vessel off the stove. थोड़ा पास से, सो आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा कि उबलते हुए पानी में नहीं डालना है इसको। पानी जब भी उबल जाए तभी या तो स्टोव बंद कर दो या तो वेसल को स्टोव से नीचे उतार दो, उसके बाद ही ये जो पैकेट है वेसल के अंदर जाना चाहिए। दोस्तों जो सेकंड मेथड है हम लोग वो अप्लाई करने वाले हैं but in a different way. दोस्तों बहुत से ट्रैवलर ऐसे होते हैं जो through out the year travel करते रहते हैं एंड वो लोग जहाँ पे स्टे करते हैं आइदर उनको वहाँ पे किचन का एक्सेस नहीं मिलता है या फिर उनके पास जो गैस स्टोव वगैरह नहीं होता है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं। सो, एक चीज़ कर सकते हैं आप लोग, आप लोग जहाँ पे स्टे कर रहे हैं वहाँ से थोड़ा बॉइलिंग वाटर मंगा लीजिए, या फिर दूसरा एक चीज़ कर सकते हैं, मैं अभी करके दिखाने वाला हूँ। दोस्तों मेरे पास आगे इलेक्ट्रिक केटल, अभी इसके अंदर मैं पानी को गर्म कर लूँगा। दोस्तों पानी जो है पानी उबल गया है, धुआं भी निकल रहा है, थोड़ा जूम इन करके दिखा देता हूँ। पानी जो है पानी एकदम उबल गया है। सो, गर्म पानी को मैं वेसल के अंदर डाल दूंगा। एकदम बॉइलिंग वाटर है, बहुत सारा धुआं निकल रहा है, मुझे पता नहीं आपको समझ आ रहा होगा या नहीं आ रहा होगा।
सो, ये जो बॉइलिंग वाटर है इसको डाल लिया इसके अंदर एंड इसको अच्छे से अच्छे से शेक कर लिया है। एंड अभी इसको अंदर डाल रहा हूँ एंड डाल के ये जो ढक्कन है ये ढक्कन भी दे रहा हूँ। सो, दोस्तों देख सकते हैं बॉइलिंग वाटर के अंदर मैं पैकेट को डाल दिया है एंड ऊपर से कवर भी कर दिया। ऐसा कुछ मेंशन नहीं है कि ऊपर से कवर करो, मैंने फिर भी ऊपर से कवर कर दिया ताकि थोड़ा जल्दी हो जाए। दोस्तों हमारा जो पास्ता है ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। मैं कंटेनर को थोड़ा सा सावधानी से निकाल लूँगा एंड देखिए ये कंटेनर के ऊपर जो प्लास्टिक है देख के आपको समझ में आएगा, आ, ये थोड़ा फूल चुका है, मतलब आ, अंदर से। आ, पहले ऐसा नहीं था, अभी रेडी होने के बाद थोड़ा सा फूल चुका है। दोस्तों एक काम करते हैं, ये जो स्पॉर्क है इसको थोड़ा वॉश कर लेते हैं, फिर वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों चलिए अभी कंटेनर को ओपन करते हैं। यहाँ से थोड़ा पुल करेंगे ना तो ओपन हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखिए, इधर आप माइक्रोवेव पे कुक कर रहे हैं या फिर हॉट वाटर के ज़रिए कुक कर रहे हैं, लेकिन ये जो पैकेट है पहले ओपन मत कीजिए, पूरा कुक होने दीजिए, उसके बाद ही इसको ओपन कीजिए। सो इसको ऐसा मैं पुल करूँगा, ये ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा जोर लगाना पड़ रहा है। दोस्तों ये जो पास्ता है रेडी हो चुका है। यहाँ पे चिकन सॉसेजेस के जो पीसेस हैं देख सकते हैं। एक काम करता हूँ, ये जो सीजनिंग दिया गया है मैं इसमें सीजनिंग ऐड कर लेता हूँ। अभी बात करते हैं पास्ता कैसा था। दोस्तों मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि एक ready to eat pasta इतना अच्छा हो सकता है। पास्ता बहुत ही बढ़िया था एंड चिकन सॉसेज के जो पीसेस थे वो भी अच्छे क्वालिटी के थे, बट उसमें जो चिकन का टेस्ट था वो थोड़ा कम लगा मुझे, वो चिकन वाला फील थोड़ा कम आया। अगर चिकन सॉसेज के बदले आप छोटा छोटा चिकन का पीस डाल देते अंदर तो फिर वो और बढ़िया रहता था। Overall it's a good product and अगर क्वालिटी के हिसाब से बात करूं एंड जो डिस्काउंट पे ये मिल रहा है उसके हिसाब से पैसा वसूल प्रोडक्ट। दोस्तों एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, मैं वेसल को ओवन के ऊपर रख के डायरेक्टली गर्म नहीं किया, मैं थोड़ा अलग मेथड फॉलो किया। ये जो इलेक्ट्रिक केटल है इसमें पानी गर्म किया एंड उसके बाद वेसल के अंदर डाला। दोस्तों नॉर्मली लिखा हुआ था तीन से पाँच मिनट, अब पाँच मिनट पकड़ के चलो, पाँच मिनट गर्म पानी के अंदर जो पैकेट है उसको डाल के रखना है। लेकिन मैंने डायरेक्ट वेसल को गर्म नहीं किया, तो क्या होता है जब भी मैं जो हॉट वाटर है वेसल के अंदर डालता हूँ तो पानी से जो हीट है कुछ हीट वेसल सोक कर लेता है।
सो, इस रीज़न से मैं कह रहा हूँ कि आप पाँच मिनट के अंदर अगर ये मेथड आप फॉलो कर रहे हो तो आप पाँच मिनट के जगह और दो मिनट एक्स्ट्रा पकड़ लो, आप सात मिनट उसको अंदर रखो तो फिर और अच्छा रहेगा। दोस्तों जो लोग ट्रैवल करते हैं ना, मैं आजकल बहुत से लोगों को देखा है इलेक्ट्रिक केटल कैरी करने के लिए, ये तो फिलहाल थोड़ा बड़ा है, इससे भी छोटा इलेक्ट्रिक केटल मिलता है, वो वो लोग कैरी कर लेते हैं। एंड इलेक्ट्रिक केटल आप लोग नहीं भी कैरी कर रहे हैं तो एक काम कीजिए, जहाँ पे आप स्टे कर रहे हैं ना वहाँ से थोड़ा गर्म पानी मांग लीजिए एंड बड़ा वाला कुछ बर्तन मांग लीजिए, वो जो गर्म पानी है बर्तन के अंदर डाल दीजिए, उसके अंदर ये पास्ता का जो पैकेट है वो डाल दीजिए। उसके बाद पाँच से सात मिनट रुकिए, रेडी हो जाएगा पास्ता। दोस्तों इस प्रोडक्ट का Best buy लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चाहे तो वो Best buy लिंक पे क्लिक करके सबसे अच्छे प्राइस में इसको परचेस कर सकते हैं। Thank you guys for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा क्योंकि बहुत सारे नए वीडियोस आने वाले हैं। और साथ ही साथ हमारे टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे पिन कमेंट में मिल जाएगा।